चाइना का एक छोटा सा गांव है जिसका नाम है याओ। यहाँ की औरतों ने अपना नाम Guinness book of world record में दर्ज कराया है क्योंकि इनके बाल ताउम्र लंबे रहते हैं, घने रहते हैं, काले रहते हैं, मुलायम रहते हैं और बेहद खूबसूरत दिखते हैं, जैसा कि आप पिक्चर्स में देख सकते हैं। अब आप में से कुछ लोग कहेंगे कि ये तो सब्जेक्टिव टॉपिक है, ये इनका खान पान, रहन सहन, ज्योग्राफिकल फीचर्स, इन पर भी निर्भर करता है कि hair growth कैसी होगी, और मैं बिल्कुल अग्री करती हूँ। लेकिन ये सभी औरतें अपने बालों का श्रेय एक हेयर रिंस को देते हैं जो कि ट्रेडिशनली प्रिपेयर किया जाता है बहुत ही खूबसूरत इंग्रेडिएंट्स के साथ। और क्योंकि ये इंग्रेडिएंट्स सारे के सारे उनके ज्योग्राफिकल एरिया में मिलते हैं, चाइना में मिलते हैं, तो हमें तो नहीं मिल पाएंगे। मैंने एक एक इंडिविजुअल इंग्रेडिएंट का सब्सटीट्यूट हमारी लोकल मार्केट में क्या हो सकता है, ध्यान से सुनिए, आप भी हैरान रह जाएंगे कि मैं कितना ज़्यादा रिलेटेबल बातें यहाँ पर you know ingredients के बारे में बोलने वाली हूँ, and you would be really surprised. मैं बहुत सी रेमेडीज अपने लिए फॉलो नहीं करती क्योंकि वो सब्जेक्टिव होता है, एक प्रॉब्लम बेस्ड होता है, लेकिन इस पर्टिकुलर रेमेडी को मैं अपने लिए फॉलो करने के लिए इतना एंथुजियास्ट हो चुकी हूँ कि मैं इसको डेफिनेटली फॉलो करने वाली हूँ। तो अगर आप भी एक्साइटेड हैं तो पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, अपने लिए इसको प्रिपेयर कीजिएगा और बहुत अच्छे रिजल्ट्स अपने बालों के लिए पा लीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा। आइए जानते हैं what all needs to be done. Hello to my beautiful people present over here, welcome back to the channel. पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, पहले भी आ चुके हैं, परिवार का हिस्सा है तो like, share and comment and tell the world कि कितना खूबसूरत परिवार है हमारा। आज मैं आपके साथ एक हेयर रिंस प्रिपेयर करने के लिए आई हूँ जिसको आप याओ विमेन चैलेंज के नाम से जान सकते हैं, क्योंकि ये याओ विमेन जो अपने बालों में लगाती हैं एग्जैक्टली उसी का सब्सटीट्यूट है और ये आपको बेहतरीन रिजल्ट्स देगा। I assure you that, because मैं इसके बारे में बहुत डिटेल में पढ़ चुकी हूँ and I am so positive कि मैं इसको अपने लिए खुद भी ट्राई करने वाली हूँ। तो जल्दी से मेरे साथ इस चैलेंज को ले लीजिए and get the best of results for yourself. अगर आप कोई स्केप्टिकल जने हैं जिसको डाउट रहता है कि ये काम करेगा या नहीं करेगा, प्लीज़ आपसे अनुरोध है कि पैच टेस्ट अवश्य लीजिएगा, उसके बाद ही ट्राई कीजिएगा। अगर आप कोई ऐसे जन हैं जो डीआईवाई रेमेडीज अपने लिए ऑलरेडी करते आए हैं, पॉजिटिव हैं, जानते हैं कि किस तरह से you know उसको फॉलो करना चाहिए, तो इत्मीनान से पॉजिटिवली जैसा बता रही हूँ एग्जैक्टली वैसे ही फॉलो कीजिए and see the great results that you are going to get. तो शुरू करने से पहले मैं यहाँ पर मौजूद जितने भी लोग हैं उनसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझे अवश्य बताइए कि क्या आपको याओ विमेन के बारे में पहले से ही पता था कि वो हेयर रिंस यूज़ करते हैं, क्या you know everything of that sort, क्योंकि मैं इस वीडियो का एक्सटेंशन डेफिनेटली बनाऊंगी जब मुझे विजिबिलिटी हो जाएगी कि कितने लोगों को पता था एंड एवरीथिंग। तो definitely because I am in love with this remedy, तो डेफिनेटली आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं इसका एक और बेटर वर्जन। शुरू करने के लिए सबसे पहले आपको एक कंटेनर चाहिए, भगोना चाहिए, कढ़ाई चाहिए, कोई भी बर्तन जो आपके पास है गहरा। इसमें आपको लेना है आपका सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो कि सब्सटीट्यूट नहीं है, जो कि मेन इंग्रेडिएंट है इस रिंस का, वो है वाइट राइस। देखिए चाइना में मोस्टली स्टिकी राइस का इस्तेमाल होता है, अब तो इंडिया में भी हर जगह हर चीज़ अवेलेबल है, तो अगर आप स्टिकी राइस अवेलेबल अपने लिए कर सकें तो बहुत बढ़िया, अदरवाइज जो आप घर में खाते हैं सफ़ेद राइस, सफ़ेद चावल, बस वही एक कप यहाँ पर आपको लेना है। इसके बाद आप एक ग्लास पानी इसमें लेंगे और इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। आपको ज़्यादा you know रगड़ना नहीं है, मसलना नहीं है, जस्ट इतना कि ऊपर की जो डस्ट है वो हट जाए, दैट्स इट. हल्का सा रिंस करके और पानी को क्या करना है बताइए ज़रा। मेरा परिवार बहुत समझदार है और मैं इतनी बार रिवाइज करा चुकी हूँ कि अब तक तो उन्हें पता लग चुका है कि जो पानी, जिस पानी से आप चावल को या किसी भी दाल, इन सब चीज़ों को धोते हैं, वो पौधों में ही डालना है। डन। इसके बाद आप इस चावल में लेंगे अप्रॉक्सीमेटली डेढ़ लीटर पानी। जी हाँ, इतना पानी हमें चाहिए। और उसके बाद आप अच्छे से चावलों को मसल मसल कर साफ करेंगे ताकि चावलों का जितना भी पोषण है, न्यूट्रिएंट्स हैं, जो भी क्वालिटीज़ हैं वो पानी में आ जाए। और ये जो साफ पानी आपने लिया था, याद रखिएगा ये पीने वाला पानी होना चाहिए, दैट इज़ पोर्टेबल वाटर, नल का पानी आप इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो ये जो पानी एकदम साफ था, जब तक ये ट्रांसलूसेंट एकदम सफ़ेद ना हो जाए तब तक आप चावलों को धोएंगे और उसके बाद इस पानी को अलग से एक भगोने में ले लेंगे। डन। ये जो चावल हैं ये अच्छे से धुल चुके हैं, आप इसको जैसे पकाना चाहते हैं, जो करना चाहते हैं करिए। हमें चाहिए ये पानी जिसमें हमने चावल की बहुत सारी प्रॉपर्टीज ले ली हैं, इसको आप वापस कढ़ाई में डाल देंगे और अच्छे से उबलने के लिए रख देंगे। जब तक ये पानी उबलता है हमें इसमें अब बाकी के इंग्रेडिएंट्स इन्फ्यूज करने हैं ताकि वो हेयर रिंस प्रिपेयर किया जा सके। दूसरा इंग्रेडिएंट जो कि याओ वुमेन के हेयर रिंस में इस्तेमाल किया जाता है वो है पोमेलो पील्स, जो कि एक सिट्रस फ्रूट होता है उसका पील, राइट। तो अगर हम देखें हमारी लोकल मार्केट में तो सिट्रस फ्रूट हमारे पास है ऑरेंज, मौसमी, माल्टा और ये सारी चीज़ें है ना, इसकी फैमिली को जो बिलोंग करते हैं। इवन लेमन, अगर आपके पास ये सारे फ्रूट्स नहीं हैं तो नींबू तो हर जगह अवेलेबल होते हैं। आप लोगों को लेना है अप्रॉक्सीमेटली मतलब दो बड़े चम्मच के बराबर लेमन पील या ऑरेंज पील या कोई भी पील, सिट्रस फ्रूट का पील आपको यहाँ पर लेना है। मैंने यहाँ पर तीन नींबू का छिलका लिया है, which is you know rich in vitamin C, rich in the citrus content, rich in all the nutrients जो कि यहाँ पर हमें उस हेयर रिंस से मैच करता हुआ चाहिए। तो आप अच्छे से सारे के सारे जितने भी आपने, मैंने तीन नींबू के छिलके यहाँ पर लिए हैं, उसको आप यहाँ पर पानी में डाल लेंगे। अब याओ विमेन हेयर रिंस का तीसरा इंग्रेडिएंट होता है टी ब्रांड। अगर आप इसके बारे में पढ़ेंगे ना तो ये डिट्टो कॉपी सेम होता है हमारे सोपनट्स की तरह। जी हाँ, रीठा। तो अगर आपके पास सोपनट्स अवेलेबल हैं तो बहुत ही बढ़िया, एक मुट्ठी के बराबर आप ले लीजिए। इसको क्रश करना पड़ता है, इसका बीज हटाना पड़ता है और इसको आप पानी में ले सकते हैं। पर क्योंकि मेरे पास अभी सोप नट्स अवेलेबल नहीं है तो मैं रीठा का पाउडर यहाँ पर ले रही हूँ। सभी चीज़ें जो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ उनके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर आप अपने लिए ऑर्डर करना चाहते हैं तो डेफिनेटली कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो बड़े चम्मच रीठा पाउडर लिया है और इस रीठा पाउडर, क्योंकि सोप नट्स होते हैं, क्योंकि इसकी वजह से झाग बनता है, तो प्लीज़ don't get scared, क्योंकि अभी उबलते टाइम इसमें झाग बनेगा, ठीक है, तो घबराने वाली बात नहीं है। दो बड़े चम्मच आप यहाँ पर लेंगे रीठा पाउडर। अगर सोप नट्स अवेलेबल हैं तो यकीन मानिए बहुत आसान हो जाएगा काम, कोई परेशानी नहीं होगी, छानने वानने की कोई टेंशन नहीं होगी। सोप नट्स ही आप डायरेक्टली इस्तेमाल कीजिए, ज़्यादा पावरफुल भी होगा। तो अगला इंग्रेडिएंट जो कि याओ विमेन हेयर रिंस के लिए यूज़ किया जाता है वो है फ्लीस फ्लावर रूट। देखा आपने, किस किस को समझ में आ गया कि हमारा सब्सटीट्यूट, हमारे लोकल एरिया में क्या सब्सटीट्यूट होगा? हमारे एरिया में जो लोकली अवेलेबल है, जिसके न्यूट्रिएंट्स सेम है, जिसका फंक्शन सेम है, इनफैक्ट ये जो फ्लीस फ्लावर रूट है जो कि याओ विमेन रिंस में यूज होता है, ये भी त्रिदोष को बैलेंस करने के लिए यूज होता है, उसका काम ही है, उसको टॉनिक कहा जाता है वहां। हमारे यहाँ पर जटामंसी, जी हाँ, ये जो वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया था, यहाँ पर मैंने विस्तार में बताया है कि जटामंसी को जटामंसी क्यों कहा जाता है। जटाएं आपकी अच्छी हो जाती हैं, आपके बाल अच्छे हो जाते हैं, और ये त्रिदोष को बैलेंस करने के लिए यहाँ पर भी इस्तेमाल होता है। तो दोनों के न्यूट्रिएंट्स, दोनों का अपीयरेंस, हालांकि बोटानिकली दोनों अलग अलग हैं लेकिन सेम चीजें हैं। तो आप भी यहाँ पर अपने जो आप हेयर रिंस प्रिपेयर कर रहे हैं, इसका अगला इंग्रेडिएंट जटामंसी लेंगे। अप्रॉक्सीमेटली एक मुट्ठी आप यहाँ पर पानी में ले लीजिए और इसको अच्छे से सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स को सिमर होने दीजिए। द लास्ट इंग्रेडिएंट जो कि यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे, जो कि जो याओ विमेन रिंस में होता है एग्जैक्टली वही है, एंड that is ginger. जी हाँ, जिंजर आप सभी जानते हैं कि you know उस ब्लड के सर्कुलेशन को ऊपर बुलाता है, ताकि जितने भी अच्छे अच्छे न्यूट्रिएंट्स हम कर रहे हैं ना वो एब्जॉर्ब किए जा सके। जब आप केमिकल्स यूज करते हो तब थोड़ी ना आप ऐसी चीज़ें यूज कर सकते हो कि केमिकल अंदर चला जाए, एब्जॉर्ब हो जाए। लेकिन ये इतनी अच्छी चीज़ें हैं कि अगर ये अंदर एब्जॉर्ब हो भी जाए तो भी ये रूट्स को स्ट्रेंथन ही करेंगी। आपकी जो कार्ट्रिज खत्म हो गई है, ग्रे हेयर होने लग गए हैं, उनको रिफिल ही करेगी। So this is very powerful. आप एक छोटा सा पीस अदरक का अच्छे से इसके ऊपर कस लीजिए या अच्छे से कूट के डाल लीजिए, जैसे आपकी मर्जी है। मैंने यहाँ पर अच्छे से ग्रेट कर लिया है, बहुत ही छोटा सा टुकड़ा अदरक का। एंड अब सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स, हमारा जो हेयर रिंस बनना है दैट इज कंप्लीट. आप इसको अच्छे से बॉईल होने देंगे। हमने यहाँ पर डेढ़ लीटर पानी लिया था। ऑब्वियसली इंग्रेडिएंट्स भी अपना you know वो रिलीज करेंगे, कुछ एब्जॉर्ब करेंगे, तो आप इसको तब तक बॉईल करेंगे जब तक ये अप्रॉक्सीमेटली एक लीटर ना रह जाए, मतलब कि you know आधे से थोड़ा सा कम पानी इवेपोरेट हो जाना चाहिए। आप जैसे लेवल के हिसाब से जानना चाहते हैं तो ऐसा कर लीजिए। और इसके बाद आप अपने बीच बीच में स्टर करते रहिए, हर वक्त उस पर खड़े होने की ज़रूरत नहीं है, बीच बीच में स्टर करते रहिए और मीडियम और तेज़ आंच कितना भी काम कर सकते हैं, मीडियम आंच पे करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। जब ये अप्रॉक्सीमेटली एक लीटर रह जाए आप गैस बंद कर दीजिए और जितने भी हमने सस्पेंडेड चीज़ें इसमें डाली हैं, जितनी भी इंग्रेडिएंट्स डाले हैं, इसको आप अलग से निकाल लीजिए। ये इंग्रेडिएंट्स अभी भी बहुत पावरफुल हैं और आप अपने सेकंड टाइम के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसलिए फेंकिएगा मत। डन। इसके बाद ये जो रिंस बनकर रेडी हुआ है इसको आप ठंडा होने दीजिए। जब ये ठंडा हो जाए, देखिए मैंने कहा था कि अगर सोप नट्स डालते तो पाउडर नहीं होता, पर क्योंकि मैंने यहाँ पर रीठा पाउडर का इस्तेमाल किया है तो पाउडर ना बहुत मुश्किल होता है छानना, इसीलिए मैंने यहाँ एक छन्नी ली, इसके बीच में कपड़ा बिछाया और उसके ऊपर एक और छन्नी ली और फिर इसको रिंस किया। इस वजह से देर लगी। अगर आप सोप नट्स लेंगे ना कोई देर नहीं लगेगी, बस हटाया, नॉर्मल छन्नी से छाना and done, it you'll be fine. पर मैंने बहुत अच्छे से, ताकि you know बालों में वो ग्रैन्यूल्स ना आए, वो पाउडरी सब्सटेंस ना आए, इसीलिए मैंने इसको बहुत अच्छे से छाना। एक कांच की बॉटल में आपको इसको लेना है और इसके बाद इसे बंद करके दो से तीन दिन के लिए रहने देना है। हाउएवर हाउएवर अगर आप इम्पेशेंट हैं या समय नहीं है तो आप इमीडिएटली भी यूज़ कर सकते हैं। भाई इतना इतना ब्यूटीफुली ये हमने प्रिपेयर किया है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये बेहतर हो जाता है अगर आप दो तीन दिन के लिए छोड़ देते हैं, क्योंकि ये जो पानी है ये फर्मेंट कर जाता है, हल्का सा एसिडिक हो जाता है, हल्की सी इसकी स्मेल चेंज हो जाती है एंड ये आपके बालों के लिए और भी बेहतरीन हो जाता है। एग्जैक्टली वही हो जाता है। yao women hair rinse जो होता है उसमें उसे फर्मेंट किया जाता है कई दिनों के लिए, तो यहाँ पर भी अगर आप फर्मेंट करेंगे तो बेहतर होगा, नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा। I would suggest कि आप इसको अच्छे से प्रिपेयर कीजिए जिस दिन आप हेड वॉश कर रहे हैं और रख दीजिए, ताकि ये जो आपने प्रिपेयर किया है ये अगले हेड वॉश के लिए यूज हो जाए और उसी दिन आप दूसरा बना लीजिए। समझ में आया? तो कन्वीनियंस के लिए मैं आपको बता रही हूँ क्योंकि मैं खुद ऐसा करने वाली हूँ, इसलिए मैं आपको सजेस्ट कर रही हूँ। सो प्लीज़ आप इसको इस तरीके से प्रिपेयर कीजिए और कुछ ऊपर नीचे अगर रेशो में हो जाए तो चलेगा, बट कोशिश कीजिए कि ऐसे ही प्रिपेयर कीजिए ताकि एक्सपीरियंस ऊपर नीचे ना हो। इसके बाद आप अपने बालों को अपसाइड डाउन कीजिए, अच्छे से कोम कर लीजिए। It was very difficult for me to shoot along, इसलिए थोड़े थोड़े ग्लिम्स मैं आपको दिखा देती हूँ। मैंने बाल अपसाइड डाउन करके अच्छे से कोम किया और उसके बाद एक बर्तन, थोड़ा गहरा बर्तन आप नीचे रख लीजिए, उसमें अपने बालों को डालिए और मग की हेल्प से अपने बालों में अच्छे से इसको रिंस करते रहिए। I don't know मैं कितना एग्जीक्यूट आप एग्जीक्यूशन यहाँ दिखा पाऊंगी, बट मैंने एंजॉय किया इस प्रोसेस को, बिलीव मी। मैंने जैसे वो बर्तन भर जा रहा था, मैं दोबारा उसे मग में लेके दोबारा से ऊपर बालों से डाल रही थी and I kept on doing it. In fact मैंने तो कोम से, because Yao women do it that ways, मैंने कोम से उसको किया। एंड बिलीव मी, नॉर्मली क्या होता है कि बाल अटक जाते हैं ना, मतलब कंघी अटक जाती है, ठीक से नहीं हो पाता, बट ये इतना सॉफ्टनिंग हेयर रिंस था कि comb was literally you know मेरे बालों के बीच से जा रही थी and I was so comfortable कि मतलब बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ गया। तो मैंने बहुत अच्छे से, जब मेरे को लगा कि एक एक बाल अच्छे से तर हो चुका है, पूरा स्कैल्प अच्छे से वॉश हो चुका है, इसके बाद मैंने अच्छे से बालों को निचोड़ के एक शावर कैप पहन लिया। अगर आप कोई ऐसे जन हैं जो सोप नट्स डायरेक्टली इस्तेमाल कर रहे हैं तो यकीन मानिए इसमें झाग बनेगा और शैम्पू का ही काम करेगा, आपको रखने की भी जरूरत नहीं है, आप इमीडिएटली प्लेन वाटर से वॉश कर सकते हैं। पर क्योंकि मैंने पाउडर का इस्तेमाल किया था, I was not very comfortable, तो मैंने थोड़ी देर के लिए शावर कैप पहनी फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स के लिए और उसके बाद प्लेन वाटर से अपने बालों को वॉश किया है। अभी तो लाइट जाने वाली है, बट आप देख सकते हैं बहुत अच्छे तो नहीं है बाल, ऑब्वियसली एकदम वैसे नहीं है जैसे शैम्पू से होते हैं, बट दे आर एक्सेप्टेबल. मतलब ऐसा नहीं है कि इट्स नॉट बेरेबल या ऐसा नहीं है। अगर आप घर पर ही हैं तो आप ऐसे रहने दे सकते हैं, अगर बाहर जा रहे हैं तो हल्का सा शैम्पू कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम ऐसे you know era में हैं कि कम्प्लीटली नेचुरल चीज़ों पे डिपेंडेंट हो पाना बहुत मुश्किल है बहुत लोगों के लिए, एंड दैट्स फाइन। तो थोड़ा सा शैम्पू आप कर लीजिए, कंडीशनर की आवश्यकता तो बिल्कुल नहीं होगी और ना ही कीजिए, कोई फ़ायदा नहीं है ना फिर इतना सब करने का, तो कंडीशनर तो बिल्कुल इस्तेमाल मत कीजिए। जब आप ये करेंगे तो ऑब्वियसली मैंने आपको कहा कि विजिबल चेंजेस नहीं दिखेंगे, लेकिन, लेकिन आई एम वेरी श्योर कि अगर रेगुलरली डिसिप्लिन वे में इस चीज़ को किया जाए तो शायद ये बालों को बहुत ब्यूटीफुल डेंसिटी दे सकता है, ग्रे हेयर को रिवर्स कर सकता है, आपके बालों में किसी भी प्रकार की स्कैल्प इशू है इसको फिक्स कर सकता है। क्योंकि मैं ऐसे नहीं बोल रही हूँ कि मुझे लगता है ऐसा होगा, इसके इंग्रेडिएंट्स आप खुद पढ़िए और फिर आप बोलेगा ऐसा होगा या नहीं। क्योंकि यहाँ पर हमने विटामिन सी भी लिया है, सिट्रस फ्रूट का पील लिया है, तो बालों में शाइन भी आएगी फॉर श्योर। तो प्लीज़ आप इसको एग्जैक्टली ऐसे ही प्रिपेयर कीजिए and see the magic for yourself, what is it doing for you. बेशक बच्चे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, हफ्ते में दो बार इसका एप्लीकेशन इज ग्रेट, कोई साइड इफेक्ट नहीं है जो कि मैं आपको बता सकती हूँ। अगर आप इसको स्टोर करके रखना चाहते हैं तो मैं कहूँगी बाहर ही रखिए, क्योंकि हम फर्मेंट करना चाहते हैं। अगर आप कोई ऐसे जन है जिनके पास सारे इंग्रेडिएंट्स नहीं है तो I would say जितने हैं उतने से प्रिपेयर कर लीजिए, पर नेक्स्ट टाइम के लिए मेक श्योर कि आप अवेलेबल कर ले। So I brought a comb to show it to you कि मेरे बालों में बेरेबल है, मैंने शैम्पू बिल्कुल नहीं किया, मैंने सिर्फ प्लेन वाटर से रिंस किया है। हल्के से वेवी हो रखे हैं क्योंकि मैंने बहुत अच्छे से रिंस किया है, बहुत ज़्यादा अच्छे से रिंस किया है, और मेरे बाल अभी बिल्कुल गीले हैं, बिल्कुल गीले बाल हैं मेरे।
सारे के सारे गीले हैं अभी। तो मैं बस ये दिखा रही हूँ कि बेरेबल है। अगर आप घर पर रह रहे हैं तब तो बिल्कुल ही परफेक्ट है, कोई ज़रूरत नहीं शैम्पू की। बाहर जा रहे हैं तो डेफिनेटली कीजिए, नो वरीज, लेकिन इट्स वाओ। तो भाई मैं तो कुछ समय के लिए कोशिश करना चाहती हूँ कि मैं शैम्पू बिल्कुल ना करूँ। कंडीशनर तो मैं बिल्कुल यूज़ नहीं करती हूँ अनटिल अनलेस मुझे कहीं पार्टी फंक्शन में जाना है, अदरवाइज आई डोंट. लेकिन मैं सोच रही हूँ कि शैम्पू को भी छोड़ के थोड़ी दिन के लिए इसको ट्राई किया जाए एंड लेट्स सी, अगर मुझे कुछ बहुत ही ड्रास्टिक चेंज लगा, बहुत ही अमेजिंग डिफरेंस लगा तो मैं आपको डेफिनेटली बताऊंगी। तब तक के लिए इसको ऐसे ही ट्राई कीजिए एंड let me know अगर आपको बेहतरीन रिजल्ट्स मिलते हैं तो, एंड uh, पूरे परिवार को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा इससे। So do come back and let all of us know how is your experience, what were your results. मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगले वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए गाते रहिए, गुनगुनाते रहिए और preity prerna के चैनल से जुड़े रहिए। Lots of love, take care.